नमस्कार, मैं आचार्य Vinod Bhardwaj astro Tak में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज भी हम बात करेंगे पितरों के बारे में, क्योंकि गरुड़ पुराण का मत है कि यदि अपने पितरों की क्रिया को, उनके श्राद्ध कर्म को, उनके Tarpan कर्म को यदि कोई व्यक्ति पूरे मन से संपूर्ण कर लेता है तो निश्चित रूप से पितृ देवता आशीर्वाद दे करके जाते हैं। लेकिन आज हम पितृ देवता की बात नहीं करेंगे, आज हम बात करेंगे पितृपक्ष में मातृ देवी की, जिसे मातृ नवमी के रूप में जाना जाता है। और यह दिन 7 अक्टूबर 2023 को पड़ रहा है। गरुड़ पुराण में कहा गया है, जैसे पितृ होते हैं वैसे मातृ का भी पक्ष विशेष माना जाता है। शास्त्रों में कहा गया है, माता हमारे जीवन के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। आप सभी लोगों को मालूम है, माता चाहे मेरे पास रहे या ना हो, लेकिन उनकी अनुभूति हमारे पूरे जीवन बनी रहती है। उनका लाड प्यार स्नेह बना रहता है। गरुड़ पुराण में कहा गया है, मातृनवमी के दिन यदि अपने माता के लिए विशेष श्राद्ध करते हैं तो निश्चित रूप से माता, मातामही, प्रमातामही तीनों पीढ़ियों की माताएं खुश हो जाती हैं और जीवन में सुख समृद्धि का महा आशीर्वाद देती हैं। तो मातृनवमी के दिन यदि आपकी माता की तिथि आपको मालूम है तो उस दिन आप अपने माता के लिए तिथि करें ही करें, लेकिन मातृनवमी के दिन भी आप अपने माताओं के लिए पिंडदान कर सकते हैं, Tarpan कर सकते हैं और उनके लिए कुछ दान कर सकते हैं। गरुड़ पुराण में कहा गया है, यदि किसी भी माता की तिथि, ये तीन माताएं, माता, मातामही, प्रमातामही, पिता की माता से लेके तीन पीढ़ी तक की जो एक तरह से माता हैं, इन्हें हम पितृ मानते हैं। यदि इनमें तीनों में किसी की तिथि नहीं मालूम है तो मातृनवमी के दिन उनके नाम से पिंडदान, तिलांजलि और वस्त्र दान आदि करके अपने आप मातृ ऋण से मुक्ति पा सकते हैं। मित्रों, कार्यक्रम कैसा लगा जरूर बताइएगा। यदि इस कार्यक्रम में कहीं भी कुछ आपको समझ नहीं आया है तो कमेंट बॉक्स में आकर के आप जानकारी ले सकते हैं। आपकी माता, माता मही, प्रमाता मही देवी के रूप में आपकी हर प्रकार से रक्षा करें। आपकी मातृदेवी आपके परिवार में एक तरह से खुशियों की बरसात करें। इसी आशीर्वाद के साथ इस कार्यक्रम को संपन्न करते हैं। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
astro tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।